बिहार सरकार में स्वास्ति मंत्री के सरकारी आवास पर कटिहार सांसत दुलाल चंद्र गोस्वामी ने संयूक्द रूप से आवला का व्रिक्षार ओपन किया बिहार के स्वास्ति मंत्री मंगल पांडे एवं कटिहार के सांसत दुलाल चंद्र गोस्वामी ने संयूक्द रूप से स्वास्ति मंत्री आवास पर्टना में आवला का विक्षारोपन किया स्वास्तिक मंत्री मंगलपाने ने कहा कि हम सबों को एक पेड लगाना चाहिए तभी हमारे देश में हर्याली ही हर्याली नजर आएगी हम सबों का दाइत्व बनता है कि अपने घरों के सामने एक पेड लगाए जिससे शुद्ध हवा लोगों तक पहुँचे वही सांसत दुलाल चंद्र गोस्वामे ने व्रिक्षा रोपन के उपरान कहा कि व्रिक्षा रोपन से सभी लोगों को फाइदा है शुद्ध हवा एवं बिमारियों से बचाता है इसलिए हम सबों को कम से कम एक पेड अपने घरों के इपगिर्द लगानी चाहिए अच्छे नागरिक के नाते व्रिक्ष लगा कर देश को हर्याली ही हर्याली में तब्दिल करे सरकार के द्वारा अनेक योजनाय चलाई जा रही है इसका भी सभी को लाब लेनी चाहिए मनरेगा के तहक बुर्क्ष रोपन के मजदूरों को प्रति दिन मजदूरी मिलते हैं तथा जब तक पौधा बड़ा नहीं हो जाता मजदूर एवं देखभाल करने वाले लोगों को इसका लाब तब तक मिलता रहता है वहीं मुख्य रूप से उपस्तित भाजपा नेता विवेक ठाकूर एवं परियतन विभाग के वर्यपतादिकारी उपस्तित थे अधियो प्याँ मुद्दाश के प्रियतन विभाग के विवेक ठाले लूप से इसका लिवेक बाता है बल्य विवेक विवेशन के विवेक विवेक ठाले जभ थाईब तक याद मुद्दाब के विवेक एपस्तित व Bear क्या क्या दिखाए ये खिड़की जजबे है जितने दिखते तुझी में है माईने की खिड़की हो जाकी जो तुझ में देखे है खुद को है आईने सी खिड़की क्या क्या दिखाए ये खिड़की क्या क्या दिखाए ये खिड़की रातों में भी सूरज उगाए कुछ ऐसे है ये खिड़की हर घर में जैसे इक टिंटि माती दुनिया बसाए ये खिड़की क्या क्या दिखाए ये खिड़की सब को और जाए खिड़की क्या क्या दिखाए ये खिड़की रातों में जैसे आपbud आमाए